हे गाइस, तरुण here. तो रिसेंटली जो है मैंने एक कंट्रोलर लिया था और उसका नाम है amkette का evofox universal controller. ये अट्ठाईस सौ रुपये का यूनिवर्सल कंट्रोलर अपने नाम को बहुत ही बढ़िया तरीके से जस्टिफाई करता है, क्योंकि ये सपोर्ट करता है कई सारे डिवाइसेस और प्लेटफॉर्म को, जैसे कि iOS, Android, PC, यहाँ तक कि जो है ये switch को भी सपोर्ट करता है। तो आज हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके का ये कंट्रोलर है, क्या इसके प्रोज हैं, क्या इसके Cons हैं और क्या आपके लिए ये कंट्रोलर अपनी प्राइस पे सही है कि नहीं है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कीज़फाइंड डॉट कॉम पे जो है आपको वेरियस टाइप की जो है ओरिजिनल और जेन्युइन ओ ई एम कीज़ मिलती है। आप इसकी वेबसाइट पे जा करके बहुत सारी जो है कीज़ चेकआउट कर सकते हो, जैसा कि Windows 10 की, Windows 11 की और MS Office की भी है। मैंने सारे डिस्काउंट कूपन और कॉम्बो पैक जो है इस डिस्क्रिप्शन ऑफ the video में लिंक कर दिए हैं। आप जरूर से डिस्काउंट कूपन लगा करके इन सारे ऑफर्स को चेकआउट करो। तो इसके बॉक्स में जैसा आप देख सकते हो कि कंट्रोलर आपको मिल जाएगा, कुछ वायर मिल जाएगी, यूज़र मैनुअल मिलेगी और कुछ स्टिकर्स वगैरह होंगे। यूज़र मैनुअल इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा आपको संभाल के रखनी है, क्योंकि इसकी यूज़र मैनुअल जो है कहीं पे भी ऑनलाइन अवेलेबल नहीं है और यूज़र मैनुअल के थ्रू ही आप इसमें कई सारे मोड को सेट कर सकते हो, जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। और जहाँ तक Build quality की बात करें तो इसकी इन हैंड फील मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया है। ये जो कंट्रोलर का पूरा स्टाइल है ये एक्सबॉक्स कंट्रोलर के थोड़ा सा स्टाइल से मिलता जुलता है और उसका जो इन हैंड फील है काफ़ी फुल और काफ़ी अच्छा है। और इसका जो प्लास्टिक यूज़ किया गया ये बिल्कुल भी चीप प्लास्टिक नहीं है, बहुत ही अच्छी प्लास्टिक मटेरियल का इसमें यूज़ किया गया है। तो जब इसको आप हाथ में यूज़ करते हो गेमिंग वगैरह में तो कहीं से भी आपको बहुत फिल्मी या अनस्टेबल फीलिंग नहीं आती है। एक अच्छी क्वालिटी का कंट्रोलर आप यूज़ करो ऐसा आपको लगता है। और इसके बटन्स वगैरह भी बहुत अच्छे हैं, बहुत क्लिकी और बहुत ही टैक्टाइल फील देते हैं। और जब आप बहुत देर तक गेमिंग करते हो तब भी आपके हाथ में कहीं से भी पेनफुल या अजीब नहीं लगता है, बहुत ही कंफर्टेबल टू यूज़ कंट्रोलर है। और जहाँ तक इसके लुक्स की बात करें तो इसके लुक्स कुछ लोगों को अच्छे लगेंगे, कुछ लोगों को अच्छे नहीं लगेंगे। ये जो है एकदम ट्रांसपेरेंट टाइप का इसमें लुक दिया है, काफ़ी गेमिंग वाली फील आती है। इसमें आरजीबी लाइटिंग इफेक्ट भी दे रखा है। इसके आरजीबी लाइटिंग इफेक्ट को आप कंट्रोल भी कर सकते हो। इसके बैक साइड में एक बटन दिया हुआ है। इसमें जो है तीन मोड दिए हुए हैं, एक ब्रीदिंग मोड है, एक ऑन, एक ऑफ मोड दिया हुआ है। और अगर आप मोबाइल वगैरह पे गेमिंग करना चाहते हो तो उसमें एक क्लैंप भी दिया हुआ है जिससे आप अपने मोबाइल को अटैच कर सकते हो। और जैसा आप इसमें देख सकते हो कि इसमें कई सारे बटन दे रखा है। इसमें आपको टर्बो मोड भी दिया हुआ है, आपको बैक साइड में दो बटन भी दिए हुए हैं जिसपे आप मैक्रो मोड पे उन बटन को सेट कर सकते हो। और इसमें जो है वाइब्रेशन को कंट्रोल करने के लिए पीछे दो बटन दिया हुआ है जिससे आप अपनी वाइब्रेशन की इंटेंसिटी भी कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब चलते हैं इससे Compatibility की तरफ। तो इसमें wide array of compatible devices दिया हुआ है। तो pc से कनेक्ट करने के लिए इसमें आप सेंटर बटन और आर वन बटन को दबाओगे तो ये pc पेयरिंग मोड पे चला जाएगा। pc जो है ये एक्सबॉक्स कंट्रोलर की तरह ही डिटेक्ट होता है, एक्सबॉक्स वन एस कंट्रोलर की तरह डिटेक्ट करता है और आप बहुत ही इजीली इसको पेयर कर सकते हो। इसमें आपको सबसे बढ़िया बात है कि कोई भी डोंगल वगैरह नहीं यूज़ करना है किसी भी डिवाइस को यूज़ करने के लिए। आप इसको पेयरिंग मोड पे डालो और ये किसी भी डिवाइस से डायरेक्टली कनेक्ट होता है विदाउट एनी डोंगल। और जैसा आप जानते हो कि एक्सबॉक्स कंट्रोलर जो है इसके ऑलमोस्ट सारे गेम्स पे सपोर्ट है, तो इसलिए आपको बहुत अच्छा जो है गेम का सपोर्ट मिल जाता है pc पे। इसमें आपको जो है कोई थर्ड पार्टी ऐप भी नहीं यूज़ करनी पड़ती है compatibility को सेट करने के लिए, जैसे बाकी कंट्रोलर्स में डी एस फोर वगैरह ऐप यूज़ करनी पड़ती है, वो भी आपको नहीं करनी पड़ती है, क्योंकि ये ऑलरेडी जो एक्सबॉक्स के कंट्रोलर को एमुलेट करता है, तो बहुत बढ़िया है इस चीज़ में। बाकी इसको आप अगर android मोड पर डालना चाहते हो तो उसमें आपको सेंटर बटन और बी बटन लॉन्ग प्रेस करना पड़ेगा, तो फिर ये android पेयरिंग मोड पे चला जाएगा। android पे ये वायरलेस कंट्रोलर की तरह डिटेक्ट होता है और इस पर भी इसका सपोर्ट काफ़ी बढ़िया है, मतलब काफ़ी सारे गेम्स में जो इसमें डिफॉल्ट सपोर्ट दिया हुआ है। हालांकि एमुलेटर वगैरह आप यूज़ करते हो तो उसमें आपको एक बार जो है इसको सारे बटन्स को मैप करना पड़ेगा, लेकिन जब आप इस पर गेमिंग करते हो android पे, अगर आप एमुलेटर पे करते हो या फिर आप जो है पबजी खेलते हो या फिर जो है आप एसफॉल्ट वगैरह कोई भी गेम खेलते हो तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है। अगर आप क्लैंप लगा के भी खेलते हो तो बहुत बढ़िया रहता है, आप अपना बेड पे आराम से लेट के या कहीं पे भी जो है अपने कंफर्टेबल होके इसको यूज़ कर सकते हो। बाकी जब मैंने इसको Switch mode पे डाल के pc से कनेक्ट किया तो ये Switch का जो प्रो कंट्रोलर आता है उस मोड पे जो है pc में डिटेक्ट करने लगा और एकदम ईजिली जो है वायरलेसली वो ब्लूटूथ के थ्रू इससे कनेक्ट हो गया। और जब मैंने इस मोड पे जो है इस कंट्रोलर को एक एमुलेटर पे कनेक्ट किया तो वहां पे भी जो है रिजनिक्स एमुलेटर में ये निंटेंडो प्रो कंट्रोलर की तरह डायरेक्टली शो करने लगा। और जब आप उस प्रोफाइल को सेलेक्ट करते हो तो आपको कोई भी बटन मैपिंग नहीं करनी पड़ी और डायरेक्टली सारे बटन उसमें मैप दिखाने लगा। तो अगर आप Switch से गेम एमुलेट करके भी खेलना चाहते हो तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही बढ़िया डिवाइस है। बाकी मुझे इसको यूज़ करते हुए ऑलमोस्ट एक महीना बीत चुका है, तो Gaming experience की जहां तक बात करें तो बहुत बढ़िया ऐसे Gaming experience है। इसमें जो है आपको वाइब्रेशन भी बहुत जो है प्रिसाइज और अच्छी वाइब्रेशन दिया हुआ है और आपको इन हैंड में जो है कभी भी ये टायरिंग फील नहीं होता है। इसका जो वेट का जो मैनेजमेंट है और जो इसका जो होल्ड है हैंड में वो बहुत ही अच्छा है। मैंने जब इसके ट्रिगर्स को चेक किया तो इसके ट्रिगर्स भी जो है प्रेशर सेंसिटिव ट्रिगर्स हैं, मतलब जहां पे भी आपको प्रेशर सेंसिटिविटी का यूज होगा जैसे कि रेसिंग गेम वगैरह, वहां आपको ये बहुत यूजफुल रहने वाला है। और जहां तक इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें एट हंड्रेड एम एच की बैटरी दी हुई है जो कि ऑलमोस्ट छः से आठ घंटा चल जाती है। मतलब जब जितने दिन मैंने यूज़ किया है मतलब पाँच छः दिन तो मेरी आराम से चल जाती है, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा गेमिंग नहीं करता हूँ लगातार। और इसकी बैटरी को फुल चार्ज होने में टू, दो से ढाई घंटे लगते हैं। जब आप इसको चार्जिंग में लगाते हो तो एक ग्रीन कलर की जो है ब्लिंकिंग लाइट आती है। खैर ये सब तो इसके प्रोज हो गए, अब इसके कुछ Cons के बारे में बात कर लेते हैं। इसकी एक प्रॉब्लम मुझे लगी कि इसका जो यूज़र मैनुअल है ये ऑनलाइन नहीं अवेलेबल है। हो सकता है फ्यूचर में अवेलेबल हो जाए, लेकिन अभी जो यूज़र मैनुअल है उसको आपको अपने पास रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप डिफरेंट मोड्स पे यूज़ करना चाहते हो तो इसके जो अलग अलग मोड्स है वो आपको बार बार देखने पड़ेंगे, आपको एकदम ईजिली याद नहीं होगा कि ये कौन से मोड पे चल रहा है। और जहाँ तक इससे ग्रिप की बात करें तो एक चीज़ मुझे थोड़ी सी मिसिंग लगी कि इसका जो ग्रिप है ये मैट फिनिश में नहीं दिया, ये थोड़ा सा ग्लॉसी फिनिश पे दिया हुआ है, जिसकी वजह से हाथ में मुझे थोड़ा सा स्लिपरी स्लिपरी से फीलिंग आती है। ये थोड़ा मैट होता तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता। थर्ड कॉन ये है कि लुक्स कई लोगों को अच्छा भी लग सकता है, कई लोगों को बेकार भी लग सकता है। जैसे मेरा पर्सनल टेस्ट है कि मुझे जो है सिंपल चीज़ें ज़्यादा पसंद है, मुझे आरजीबी वगैरह बहुत अच्छी नहीं लगती है।
तो अब जिन लोगों को भी आरजीबी पसंद है उनके लिए तो बेटर है, बट जिन लोगों को आरजीबी नहीं पसंद है उनको जो है कहीं सिलिकॉन कवर वगैरह यूज़ करके इसको जो है रखना पड़ेगा। अब चलते हैं कंक्लूजन की तरफ। तो कंक्लूजन में ये कहना चाहूँगा कि इस प्राइस कैटेगरी में इतना वाइड कंपैटिबल मेरे हिसाब से कोई भी कंट्रोलर नहीं है। सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि इसमें आपको कोई भी डोंगल वगैरह का यूज़ नहीं करना, आपको डोंगल डोंगल संभाल के नहीं रखने हैं कि खो जाएंगे वगैरह। तो इसलिए जो है इसका कनेक्शन और इसका जो सपोर्ट है वो इतना सीमलेस और इतना सिंपल टू यूज़ है जो मुझे लगता है अभी कोई भी दूसरा कंट्रोलर नहीं दे रहा है। तो अपने वैल्यू को ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से जस्टिफाई करता है। अगर आपके पास कई सारे मल्टीपल डिवाइसेज हैं और आपको अलग अलग डिवाइसेस पे यूज़ करना है, मोबाइल में, Android में, पीसी में, तो उनके लिए ये controller one of the best है। और अगर आपके पास मल्टीपल डिवाइसेस नहीं भी हैं और आप एक डोंगल फ्री कंट्रोलर लेना चाहते हो, अगर आप फ्यूचर में कभी जो है डिवाइसेस ले सकते हो ये सोच रहे हो, तो भी ये कंट्रोलर आप एकदम आंख बंद करके परचेज कर सकते हो। मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया कंट्रोलर है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ मैं ये वीडियो यहीं एंड करूंगा। होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कुछ क्वेश्चंस वगैरह हैं तो आप कंट्रोलर से रिलेटेड मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Good bye.